तब फिर से आप सभी को एक नए वीडियो पर स्वागत करता हूं यहाँ पर मैं आप सिर्प को जनम परमानपतर के बारे में बताने मिए जनम परमानपतr कैसे बनता है। और कौन कोन सब प्रोस legislation करना पड़ता है। और कौन सा बेव साइट से जन्म परमान पत्र ऑनलाइन अपलाई होता है तो उन सभी का complete जानकारी देने वाला हूं और मैं हूं रोशन और आप देख रहें डिजिटल जोर रोशन चैनल पर नहीं होगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजिए का इस तरह का साइबर क आप से रिलेटेड कोई भी इनफोर्मेशन पाने के आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखे तो चलिए मैं आपको इस वीडियो में अब सभी को जानकारी देता हूं कि जन्रम परमान पत्र कैसे बनता है और कितना दिन के अंदर बनता है और कहां से बनता है और क इसको मिलतों परमान पत्र बोलते हैं इन सभी का बनाने का प्रोसेस होता है जिसे माले यह कोई बच्चा है कोई अगर जनम लेता है जिस दिन जनम हो बच्चा का उस दिन से लेकर 21 दिन कंदर अगर कहीं भी अगर इसका जनम परमान पत्र ऑनलाइन करते हैं या घर बैठे बनाते हैं या सरकारी होस्पीटल से बनाते हैं तो उसके लिए आपको कोई चार्ज एक भी रुपया चार्ज कहीं देने की जरुवत नहीं पड़ता है मात्रों पंदर से बीच दिन कंदर आपको ऑनलाइन बन जाता है या अफ्लाइन बन जाता है उसका आप ब्लॉक्स भी बन वा सकते हैं तो इसके लिए जो बच्चा और सरकारी होस्पीटल में या तो कहां अगर जनमा हुआ बच्चा है तो जीरो से लेकर 21 दिन कंदर उसका ज होता है उसमें अगर सरकारी होस्पीटल में बनावा ना दिखा रहे गा उसका साइं सीग्रेचर रहता है अगर माईलोगत प्राइबेट होस्पीटल में जो बिना रहता है तो उसका ब्राइबेट oria जो होते हैं उसका जायाइद का होता वाँ सने होता है जिस इंगighty ह elites यतली संसरे मैं पर एक से दूदिन के अंदर तो ऐसा और सकते हैं घर बेठी घर को बाया पूरुक्र क्वार्थ में सब्सक्राइब यह तो यह फिसे नहीं हो उसक के वह से नहीं होगा तो समझी को फेक हैं वह 100 परसेंट नहीं रहता है कोई भी चार्च नहीं दिया जाता है उसके लिए भी आंगर माड़ी में जाकर बनावा सकते हैं या तो ग्राम पोई जाएद वाल से बनावा सकते हैं तो कहीं होस्पिटल से भी बना सकते हैं जाकर और उसका प्रोसीजर होता है जो कम से कम 5-6 बेक्ति का वहां पर अधार कर देना होता है प्रूफ के तौर पर कि हां यह बेक्ति देध कर चुग है उनका बनाना है देध सर्टिफिकेट तो उसके लिए वहां उससे बन जागा उ सकते के गांटि होता है अब बातकर देध करने के बाद उनका सर्टिफिकेट बनता है सर्टिफिकेट बने कि यह कसी के माध्यम से होता है आप ब्लोग के माध्यम से उसका अपलाई कर सकते हैं तो उसके लाओ और आपके पास कोई शूवधा नहीं है तो उसके लिए आपको RTPS counter यानि ब्लॉक ही जाना पड़ेगा वहीं से आपका किसी भी एज का जरम परमान पत्र आपको इसू होगा जो 100% सही होगा अब मैं यहाँ पर बताने होने को जो ब्योसाइड है किस ब्योसाइड से यहाँ पर जरम परमान पत्र बनता है तो चली मैं उस वाल ब्योसाइड पर ले चलता हूँ तो सबसे पहले आपको Chrome Browser open करना है उस Chrome Browser में open करने के बाद आपको India.gov.in यह वाला बेवसाइट आपको open कर लेना है वैसे इसका लिंक में वीडियो के description box में डाल दूँगा जाहसे इस वाले बेवसाइट पर direct चले आएंगे इस पेवसाइट पर आने के बाद यहाँ पर keyword में आपको search करना है death certificate या birth certificate वैसे यहाँ से भी search कर सकते हैं या तो चली मैं यहाँ से ही search करके दिखाते हो जैसे बिहार birth certificate बिया आर टी एच तो चली यहाँ से search कर लेते हैं बिहार birth certificate इसको search पर क्लिक करेंगे यहाँ से और क्लि क्लिक करना हो गा नगा किलिक करते ही आपको पेज कुछ इस तरीका से ओपन हो जाएगा जो यहां से आप बिहार के लिए आप जानल परन्मानपत्र हो यहां पर्मानपत्र हो यहां से आप ओं-लाइइं अपारmother iw alcf search करते ही आपको जार्खंड का यहां पर ब्योस इप्लोड करें, क्लिक करते ही क्लिक करते ही आप सभी अस्टेट का लिए यहांपको देखने को मिल रहा है तो यहां पर यह official website से यहां से आप download कर सकते हैं तो इस वाले पर जैसे ही आप मालेज़े click करते हैं किसी एक पर तो facility printing के लिए तो यहां से आप सुधार कर सकते हैं साथ में आप इसमें नया बना सकते हैं साथ में यहां से आपको download भी कर सकते हैं तो यहां पर मैं एक open करकर रखा हूँ इस तरीका से और यहां पर अपना सारा detail यहां पर देख सकते हैं कि यहां पर दिखा हूआ है जो यहां पर आपको दिखाए घया है तो इस पर इस पर went करेंगे क्लिक करने के बाद यहां पर on-line होता यहां पर जो सर्विस प्लस के माध्यम पर यहां पर सब डाल दिया गया मेरी पहचान जो आईडी है उस पर आपको चला जाएगा तो वहां से आप इसको अपलाइक कर सकते हैं तो अपलाइक करने का यही एक यहां पर प्रोसेस बताया गया है जो नया अपडेट होने के बाद आया पर सेटिपिकेट ऑनलाइन अपलाइक करना चाते तो आपको ब्लॉक ही जाना पड़ेगा आपको कई दिन के अंदर जो बच्चे जनम में लिये होंगे वह उनका आप घर बैठे बना सकते हैं अन्य था आपको ब्लॉक जाना पड़ेगा मैं में किसी भी तरह अगर और भी स अवाल होगा तो कमेंट एक बार जरूर किजिएगा